गुड मॉर्निंग एवरीवन। अभी सुबह के पाँच बज रहे हैं और ये देखिए इतनी रात भर बारिश हुई है। दो दिन से मेरा ब्लॉग नहीं आ रहा था, परेशान थी मैं, मतलब कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा था। इतनी बारिश इतनी बारिश हो रही है कि हर काम स्थगित है, सारा काम रुका हुआ है। लेकिन सुबह सुबह का समय देखिए, और आज मैं आपको इतना इतना अच्छा अच्छा चीज़ दिखाने वाली हूँ इस वीडियो में कि आपका मन खुश हो जाएगा। बिल्कुल नेचुरल सारी चीज़ों को मैं दिखाने वाली हूँ अभी। तो ये बिल्कुल सुबह के पाँच बज रहे हैं और अभी मैं इधर आपको खिड़की से दिखा रही हूँ। अब मैं थोड़ा सा आपको बालकनी से दिखाती हूँ और इस पक्षी की मैं आपको आवाज़ सुनाती हूँ। इस पक्षी का आवाज़ सुनिएगा। और वैसे भी बैकग्राउंड से जो आपको आवाज़ मिल रही होगी वो बिल्कुल नेचुरल फीलिंग देता है आपको। पहले इस पक्षी की आवाज़ सुनिए, इतनी अच्छी लगेगी आपको। और अभी मैं सुबह उठी, मैंने झाड़ू दिया और रात में मैंने बर्तन को छोड़ दिया था क्योंकि मैं लेट नाइट तक ज़रूरी कामों में पढ़ने लिखने में लग गई थी। और ये देखिए सुबह सूख के अभी आठ बज रहे हैं, हल्का धूप निकल गया था जिससे कि सड़क का पानी सूख गया है। तो मेरे हस्बैंड ने ये दिखाया, देखो इसको अन्योन्याश्रय संबंध कहते हैं, क्योंकि अब देखिए मानव में तो ऐसी मानवता रही नहीं कि मानव एक अलग कैटेगरी का, जातिवाद और ये सब इतना हो गया है कि लोग लोगों से जलने लगे हैं। लेकिन यहाँ पर देखिए पशु और पक्षी में कितनी एकता है। इधर पशु भी अपना घास खा रही है और ये जो है जैसे लगता है कि कुछ बात हो रहा है, बिल्कुल ज़रूरी बातें हो रही है। और मैं आपको ये जूम करके दिखाऊंगी, इतना मतलब अच्छा लग रहा था देखने में। हम लोगों ने पंद्रह बीस मिनट तक एंजॉय किया था ये देखने में इतना। और ये कभी गाय के बिल्कुल पास चली जाती थी लेकिन गाय कुछ भी नहीं करती थी। और जब कभी पीठ पर बैठ जाती थी, मेरा बेटा भी काफ़ी एंजॉय कर रहा था। और ये देखिए हवा इतनी तेज़ चल रही थी, अचानक से फिर थोड़ा सा साफ़ हुआ, मतलब मौसम ऐसा ऐसा करता है कि कभी आपको बहुत अच्छा लगने लगेगा, कभी आप परेशान हो जाएंगे। और इतनी तेज़ हवा चलने लगी कि हर जगह का खिड़की किवाड़ बंद करना पड़ा। हम लोगों ने इस नेचुरल चीज़ का बहुत ज़्यादा आनंद लिया। ये लगभग आठ बज रहे हैं क्योंकि ये जब सोकर उठते हैं मेरे हस्बैंड तो ही ये बनाते हैं चाय। लेकिन आज इन्होंने बहुत बड़ा धोखा किया मेरे साथ, पता नहीं इनकी साजिश थी कि क्या थी। और ये देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने रात का सारा काम अधूरा छोड़ा है, तो ये सब्जी लाए थे, तो इसी तरह मैंने इसको पन्नी से खोल कर रात में यहीं पर छोड़ दिया था। और ये देखेंगे एक साथ बहुत सारा आम पक गया है। मैंने लाइट जला ली है किचन की, तो आम अब सड़ने भी लगे हैं, इतना आम पक गया है, आदमी कितना खाएगा। मैंने मंदिर में जाके भी कुछ पंडित को चार पाँच छः आम जितना उसमें पका था मैंने दे दिया था। ये रात का, रात का नहीं पहले का टमाटर बचा हुआ है और भी मैं करेली का भुंजिया बनाने वाली हूँ। तो चाय अभी आ, मेरे हस्बैंड उधर बना रहे थे इधर मैंने करेली का भुंजिया काट लिया और चाय देखकर ही लग रहा है कि आज का चाय इतना घटिया बना होगा। उनको लग रहा है कि मैं पंद्रह दिन से लगातार बना रहा हूँ। और इधर देखिए ये बर्तन इस तरह से पड़ा हुआ है, कुछ इसे मैं निकाल निकाल कर धो धो कर यूज कर रही हूँ। तो मुझे लगा कि वो सोचें पंद्रह दिन से मैं बना रहा हूँ तो चलो आज इतना घटिया बना देता हूँ कि ये फिर से खुद से बनाए। यहाँ पर मैंने आटा मिला कर रख दिया है, कढ़ाई वगैरह धुल लिया है और मैं दोबारा से सच में चाय बना रही हूँ। सच में इतनी घटिया चाय बनी थी कि ये मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, फेंकते फेंकते मुझे याद आया, थोड़ा आपको दिखा दूँ। वो भी नहीं पिए, वो भी बोले आज तुमको ही बनाना पड़ेगा लगता है। तो फिर मैंने दोबारा चाय बनाई और चाय बनाने के दौरान जितना बर्तन धो पाई मैंने धो लिया। मैं इसी तरह सारा काम करती हूँ और बाकी अब खाना बनाने के दौरान धो लूँगी। और यहाँ पर मैंने चाय को छान लिया है और बिल्कुल लो फ्लेम करके मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है जिसमें कि मुझे करेली बनाना है, करेली। और ये देखिए चाय का रंगत देख के ही लगता है चाय अच्छी बनी होगी, पता नहीं आज उन्होंने बहुत बड़ा गेम खेला है मेरे साथ। और, और ये देखेंगे यहाँ पर मैंने लो फ्लेम करके चढ़ा दिया है कढ़ाई। अब चाय आराम से बैठकर पी लूँगी और उसके बाद मैं इसको करेली में छौंक लगा दूँगी। इधर करेली होगा, फिर दाल, आज मैं मिक्स दाल बनाने वाली हूँ, दाल बनाऊँगी। ये दोनों उधर चढ़ने के बाद फिर बर्तन भी धोना है। एक साथ बहुत सारा काम करना होता है, जैसा कि आप लोग जुड़े हैं शुरू से तो जानते होंगे। और यहाँ पर देखिए तेल हमारा पक गया है, मैंने करेली डाल दिया है और अब मैं कुकर में दाल सेट करूँगी। तो आप लोगों में से जो भी चैनल पे पहली बार आए हैं प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को इंजॉय भी करिएगा और लाइक भी करिएगा। चैनल का नाम है Achievementinall, तो इस पर हर चीज़ आते रहते हैं, makeup, स्टिचिंग, बिन बिनाई, हर चीज़ आते रहते हैं और मैं बिल्कुल प्राकृतिक चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो ये देखिए मैंने दाल का पानी डाल दिया, उसमें तेज़पात डाल दिया, मिक्स दाल धोकर डाल दिया, नमक डालूँगी, हल्दी डालूँगी और हींग डालूँगी। हींग काफ़ी स्वादिष्ट बना देता है किसी भी चीज़ को, दाल या सब्जी को। अब हींग जो है, ये हींग मैंने आपको बताया है कई वीडियो में कि मेरे ससुर साहब लाते हैं, भागलपुर का ये हींग है और ये हींग काफ़ी टेस्टी होता है, लेकिन अब इतना ये टाइट हो गया है कि ये टूटता ही नहीं है। और तब तक इधर मैंने सारे बर्तन को धो लिया, इधर आप देख रहे हैं। अब मैं इस हींग को तोड़ूंगी, छोटा छोटा इसका पीस बनाऊंगी और उसमें दाल में डालकर दाल चढ़ा दूंगी, दाल भुंजिया हो जाएगा। आटा मैंने मिला लिया है और सब उसके बाद मुझे सारा सब्ज़ी भी धुलना है। मतलब एक बार मैं किचन घुसती हूँ, आजकल तो मैंने ये डिसाइड किया है, इनसे मैं रात में ही पूछ लेती हूँ सुबह आपको कितने बजे निकलना है। ये जो टाइम बोलते हैं, फिर मैं बोलूँगी आपके आगे में खाना कितने बजे चाहिए, उस टाइम के अनुसार मैं किचन में सवा आठ, साढ़े आठ में इन करती हूँ। उसके पहले मैं न्यूज़पेपर पढ़ूँ, क्योंकि जब मैं इतना सवेरे पाँच बजे उठती हूँ, आजकल पाँच बजे उठ रही हूँ, तो आ, मैं अपना बहुत सारा काम निपटाती हूँ। अभी मैंने योग शुरू नहीं किया है, तो आज योग दिवस भी है, तो अब देखती हूँ कब से योग वगैरह शुरू होता है। जिम जाने का सोच रही हूँ, लेकिन जिम खुला नहीं है। तो यहाँ पर मैंने दाल को फिट कर दिया है और अब मैं दाल को चढ़ा दूँगी, हींग को हींग के डब्बे में रख दूँगी। करेली के भुंजिए को थोड़ा सा मीडियम फ्लेम फ्लेम में मैंने डाल दिया है और आज कुछ ज़्यादा बनाना नहीं है आ, क्योंकि रात में थोड़ा खाना भी अधूरा ही बना था। इसका कुछ कारण था, इनके पेट में हल्का दर्द हो गया था। तो अब डॉक्टर को दिखाए हैं, थोड़ा चक्कर भी लग गया है। मैं ये सब चीज़ शेयर करना नहीं चाहती हूँ क्योंकि कभी मान लीजिए ये वीडियो देखें तो मुझे इन सब चीज़ों की याद आ जाएगी और मैं चाहती हूँ हर वीडियो में अपना खुशी शेयर करूँ, लेकिन अभी थोड़ा सा समय ख़राब चल रहा है हम लोगों का, लेकिन कोई बात नहीं है, हर स्थिति का सामना करना चाहिए। तो यहाँ पर देखेंगे करेली बिल्कुल क्रंची बन गया है और मौसम फिर से अंधेरा कर दिया है, लाइट अभी बिल्कुल नहीं है और दाल भी हमारा पक गया है। दाल में कुकर में जिस तरह की सीटी दिया जा रहा है आप देख रहे हैं। इधर मैंने चावल भी धो लिया है और इतना देर में मैंने सारी सब्जियों को धुल लिया है। भिंडी, बैगन, करेला, परवल, टमाटर, हरी मिर्च और ये रात पीछे पहले का टमाटर और ये हरी मिर्च काफ़ी तीखा है, जिसको तो मैं एयर कंटेनर में टाइट करके रखती हूँ। तो ये एक महीना तक चला जाता है। मिर्ची की क्वांटिटी कितना है इस पर निर्भर करता है। मैं हरी मिर्च बहुत पसंद करती हूँ। हरी मिर्च अगर घर में नहीं हो तो मुझे लगता है कि आप पता नहीं घर में बहुत बड़ा चीज़ नहीं है, क्योंकि मैं हरी मिर्च बहुत खाती हूँ। और रात में मैंने सेवई बनाया था तो ये तो बिल्कुल भी खाना नहीं खाए थे। तो अब मेरा भुंजिया भी हो गया है, तो मैं भुंजिया उतार कर उधर रोटी बना लूँगी।
Hello dear, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अब तो बिल्कुल भी मन नहीं लगने लगा है, इतनी स्थिति ख़राब हो गई है, इतनी बारिश हो गई है, कुछ भी करने का मन नहीं करता, बस बारिश ही हो रही है, रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। बालकनी भी आप नहीं जा सकते हैं, छत पे भी नहीं जा सकते हैं, आप टीवी तक नहीं देख सकते हैं, नो सिग्नल, तो क्या किया जा सकता है। ये देखिए सारा कपड़ा इस तरह से मैंने यहाँ पर लगा के रखा है, ऐसे ऐसे करके मैं धीरे धीरे इसको सुखाते जा रही हूँ। अब कोई भी कितना काम करेगा, ये तो मेरा बुकरम है जो ड्रेस वगैरह में डालती हूँ। अभी सोफ़ा वगैरह बाबू इस तरह किया है, इसको भी समेटना है, कुछ पढ़ के बुक को ऐसे रखा है। तो स्थिति बहुत ख़राब है, मैं आपको बैक कैमरा करके थोड़ा दिखाती हूँ। ये देखिए कहीं छत पर कोई आदमी नहीं, शाम के अभी छः बज रहे हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि पता नहीं क्या हो गया है। इसी में कहते हैं देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई भगवान। रोज़ तो यहाँ पर काम भी चलता था, लेकिन आज काम वाम सब कुछ बंद है क्योंकि बारिश इतनी हो रही है, बाहर का कोई काम हो नहीं सकता है। अब बिल्कुल भी मन नहीं लगने लगा, नीचे में भी पूरा पानी पानी भर गया है, सड़क पर पानी जाम है, आपको मैं दिखाऊंगी। ये देखिए अब बिल्कुल भी मन नहीं लगने लगा है। और यहाँ देखिए रात का खाना पीना सब कुछ बन गया है, रेडी है। रात रात के लगभग साढ़े आठ बज रहे हैं, ये ऑफिस से आ गए हैं, कुछ नाश्ता वास्ता हल्का फुल्का किया, वो टीवी देख रहे हैं। और ये मेरे बेटा को देखिए, मैम ने ऑनलाइन क्लास में बताया था कि बैलून फुलाने से लंग्स लंग्स जो है वो हेल्दी रहता है। अब इसके दिमाग में है कि जितना बैलून है वो सब फुलाना है। अब इनके पापा ने इनको दो तीन पॉकेट बैलून ला दिया, अब ये बैठे बैठे सब फुला रहे हैं, फुला रहे हैं और <laughs> कितना प्यारा लग रहा है।
अगर ये वीडियो यूट्यूब पे रह गया और जब ये बड़ा होगा तो इसको मैं दिखाऊंगी, बहुत बहुत ही अच्छा लगता है। यूट्यूब पे आ, कोई मेरा वीडियो देखे ना देखे, सब्सक्राइब करे ना करे, लेकिन ये चीज़ भविष्य में बहुत सुख देने वाला है। जब ये देखेगा तो आप समझिए इसको कैसा लगेगा, कितना अच्छा लगेगा। और ये कुछ सामान इसके कार्टून में, कुछ आपने बेड पर देखा पन्नी में बांधा हुआ है, जैसे इनका जो मन होता है वैसे रखेंगे। और ये देखिए बैलून फुला के रखा था, रात का समय है ये, और इतनी तेज़ हवा चली कि मुझे भी समझ में नहीं आया, इतने बैलून खुद से उड़ उड़ के खिड़की में चिपक रहा था। ये देखिए खुद से सारा बैलून उड़ते गया और खिड़की में चिपकते गया खुद से। ये देखकर ये भी, इसको भी हंसी आ रही थी ये कैसे हो रहा है। फिर सारा बैलून को उतार कर मैं बेड बेड पर रख देती थी, इसके पापा भी बेड पर रख देते थे, लेकिन सारा बैलून फिर उसी तरह से उड़ उड़ के ऊपर जाता था। और बेड का तो भी हालत बिल्कुल ख़राब है क्योंकि ये बैठ कर बैलून फुला रहा है, इनका खिलौना रखा है। और ये देखिए किस तरह से बैलून उड़ उड़ के खिड़की के पास जा रहा है। तो का मतलब बच्चों के साथ आप भी बच्चे बन जाएंगे। तो उम्मीद करते हैं डियर आपको मेरा ये ब्लॉग सच में बहुत पसंद आया होगा, आप लोगों ने बहुत कुछ देखा होगा और बहुत कुछ इंजॉय किया होगा। तो ये देखिए, ये देखिए बैलून कैसे उड़ रहा है। तो अब अब तो देखिए अभी तो बारिश नहीं थमी है, अभी रात के साढ़े आठ बज रहे हैं, अभी भी बारिश हो ही रही, हो ही रही है। देखते हैं कल क्या होता है। तो चलिए डियर मैं मिलती हूँ आपसे अपने अगले ब्लॉग में। बने रहिए इस चैनल के साथ। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो लाइक करिएगा, कमेंट भी करिएगा और अगले ब्लॉग का इंतज़ार करिएगा। Bye bye dear, bye bye, love you all.